आज के इस आफ्टरनून मैज में आप सभी का स्वागत है जैसा कि आप देख सकते हैं इस पिछ पे बिलकुल भी घास नहीं है और पिछ बिलकुल ड्राइ है स्पिनर्स को मदद मिल सकती है आज तोनों पारी में मिडिलोवस काफी महत्वपूर्ण होने वाले है सब का स्वागत है इस खूप सुरद मैदान में टॉस के लिए यहां पर मौझूद है दोनों टीम के कप्तान और मैच रेफरी आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों की खिलारी जो आज मैदान में उतरेंगे स्वागत है आप सबका इस शानदार स्टेडियम में अमपाइज नई गेन के साथ पिछ की तरफ बढ़ते हुए ओपनिंग बैच्ट सुन पिछ की और बढ़ते हुए स्पिनर आया है अटैक में बल्ले पास तयार अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए पहली गेन पे चलता किया है बल्ले बास को क्या शुरुआ दिलाई है गेन बास ने अपनी टीम को इस विकेट की तलाश थी ने कैप्टन काफी खुश गेन बास से काफी निरास लग रहे है अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गलती फिर ना दोरा आए गेन बास साइड चेंज करते हुए राउंड विकेट अब गेन बास ही करेंगे आसानी से खेला एक रन के लिए बढ़िया थ्रो स्टम्स के बेहत करीब ओवर दो विकेट गेन बास ही करने का निर्णा है अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा गेन बास साइड चेंज करते हुए राउंड विकेट अब गेन बास ही करेंगे ठीक से टाइम नहीं कर पाए वहाँ सही समय पे बैक अप के लिए तयार थे वहाँ सिंगल लेकर बल्ले बास अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है सही समय पे बैक अप के लिए तयार थे वहाँ यह पिछ मेरे हिसाब से काफी बैलेंस लग रही है बल्ले बाजी और गेन बाजी दोनों के लिए गेन बाज लाइज से चुके और वाइब बाल का इशारा अवर धिकेट गेन बाजी करने का निर्मेल बाद ची बढ़ ची रॉनिंग बच्छे निंग बट्वेट्विकेट्स स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है गेन बाज साइड चेंज करते हुए राउंड विकेट अब गेन बाजी करेंगे धीमी गेन इस पिच पेक अच्छा विकल्प होगा किसी फील्डर को मौका नहीं वाँ पर और गेन सीधा सीमा रेखा के बार गेन बाजों को ज्यादा अनुशासन से गेन बाजी करनी होगी अब आसानी से खेला एक रन के लिए सही समय पे बैक अप के लिए तयार थे वहाँ कि ओवर दुविकेट गेन बाजी करने का निन में बहुत सुन्दर खूब सुरज शॉट चार रन के लिए गेन बाज को अपनी लाइन लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा भड्या पीर लेकिन अंपाय ने दिया नौट आउट और वो अंपाय के डिसिजन से सहमत है गेन लगी स्टंप पर और बल्ले बाज को जाना पड़ेगा वापस पैविलियन और ये गेन बाज अपनी अंदाज में सेलिब्रेट करते हुए तेज गेन बाज को लाया गया है गेन बाज साइड चेंज करते हुए राउंद विकेट अप गेन बाजी करेंगे सुन्दर शॉर्ड गैप में सीधा चार रन के लिए जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है आजसानी से दो रन मिल सकते हैं यहाँ आजसानी से केला एक रन के लिए ओवर दो विकेट गेन बाजी करने का निन नहीं आजसानी से कड्राइं यून करते हैं यहाँ एक्राइब गैप्रेख बार्शोर इनको ठायरें आजसानी से टाइब आजसानी से धने लिए बल्ले बाज बहतर इन ग्रॉनिंग बिट्वीन दुवेकर दोनों बल्ले बाज उनके बीच अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतुपूर होते हैं आसानी से खेला एक रन के लिए बल्ले बाजों को अब बाउन्डरीस की आवश रकता है ये रन रेट बढ़ाने के लिए अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा बैठर इन ग्रानिंग बिट्विन दुवे के दोनों बल्ले बाजों के बीच सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं अच्छा थ्रो फिल्डर का तेज़ और बिलकुल ठिकाने पे अच्छी गेंद और अच्छा लीव वी के अबल्ले बाज ने देखना होगा क्या गेंद बाज शॉट पिच गेंद की कोशिश करेंगे इस पिच पे ये गेंद फिर से डालनी पड़ेगी वाइड बाल ये गेंद फिर से डालनी पड़ेगी वाइड बाल स्टेडियम दर्शको से पूरी तरसे बरा हुआ है और क्रिकेट का अनंद उठा रहे बहुत अच्छी रणिप्विह तुन ब्हुत अच्छी रणिबट्वे विकट्थ आसानी से केला एक रन के लिए नो बॉल काफी निराश होंगे बोलर अपने आप सी हाँ चलिए देखते हैं क्या बल्ले बाद इस फ्री हिट को कैश इंग कर पाएंगे बढ़िया कैच पर कोई फाइदा नहीं ये गेंज फ्री हिट थी अंतिम ओवर्स के लिए विकेश को हाथ में रखना बहुत ही इंपॉर्टन्ट होगा कैप में खेल दिया है क्या दूसरा रंच चुरा पाएंगे कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज किया है बढ़िया प्लेस्मेंट कुछ रंज जरूर मिलेंगे बल्लेबास को खेलाड़ी जल्दी से बैक अप करने के लिए आये थे हर रन की एहमियत समझते हैं बढ़िया चार रन गेन बल्ले से लगते ही उसका परिणाम तैथा बढ़िया फार्म में लग रहे है बल्लेबास आसानी से खेला एक रन के लिए ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने साधार रन फील्डिंग शायद दबाव महसुस कर रहे हैं खेलाड़ी इनिंग्स की समापती सलामी बल्लेबासों को जल्दी पैडप करके वापस क्रीज पर उतरना होगा तो लक्ष हमारे सामने है देखते क्या इस लक्ष को ये बैटिंग टीम पूरा कर सकती है या नहीं तेज गेंदबास को लाया गया है बल्लेबास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बढ़िया शॉर्ट और गेंद सीधी बाउनरी लाइन की तरफ जाती हुई रन रेट को नियंतरन में लाने के लिए विकेट्स की आवश्यक्ता है फील्डिंग टीम को कराना शॉर्ट बल्लेबास का और ये चेरन करीन या का जीम बाकुछी चाहिक बाहिक प्टाद। शरीर पे लग गई है गेन लेग बाइस की पुष्टी की है अमपायर ने बैठर इन ग्रानिंग बिट्वीन दो विकेर दोनों बल्लेबाद उनके बीच ठीक से टाइम नहीं कर पाए वहाँ पढ़िया गेन बिलकुल कनेक नहीं कर पाएं बल्लेबाद बड़े शॉर्ट्स मारने के पहले बल्लेबाद को पिच पर थोड़ा समय बिताना होगा फील्डर मौजद नहीं है इस दिशा में रन्ज जरूर मिलेंगे बल्लेबाद को कर तो काफीनजीक इमामला लकाएं नहीं अपयने दियां नहीं होड़ाद और वो अमपाय के डिसिजन से से सहमत है उठा के मारा है इसे कहते हैं गुद्ट कैच अफ दे मैच की श्रेडी में इसे जरूर शामिल करना चाहिए अपनी पारी की शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्ले बास को और या आउट बल्ले बास गेंद को जमीन पर नहीं रख पाए और कैच दे बैठे इस विकेट की तलाश थी ने कैपटन काफी खुश गेंद बास से क्वालिटी गेंद बाजी कप्तान की फील्ड प्लेसमेंट भी काफी अच्छी रही है चौका बैतरी शौर बल्ले बास द्वारा क्या बल्ले बाज फिर इससे बाउन्री की कोशिश करेंगे चलो देखते हैं अच्छी गेंद बल्ले बाज ने काफी लेट रियाक किया और गेंद जाके शायद बॉड़ी पर लगी है देखते हैं स्पिनर को इस पिछ पर कितना परचिस मिलता है कि इसके साथ पाउर प्ले समाप्त हुआ हवा में कई है गेंद कि अच्छी पर गेंद बाजी खेलने के लिए क्रीश करेंद बाजी खेलने के लिए इसका बहुत अच्छा उप्योक करते हैं ये कि क्या शॉट लगाया है फील्डर्स बने दर्शक खराब शॉट सेलेक्शन बिल्कुल समझ नहीं पाई गेंद को बल्ले बाज पिछली गेंद पर बड़े अंकमफर्टबल लगे अच्छा शॉट दो रन मिल सकते हैं यहां खूब्सूरत त्रो बिल्कुल स्टम्स के उपर गेंद बाज अपने प्रिफॉर्ड एंसे गेंद बाजी करते हुए बहुत ही बड़िया गेंद बाजी का प्रदर्शन गेंद बाज दुआरा बल्ले बाज जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे हूंगे सुन्दर शॉर्ड गैप में सीधा चार रन के लिए करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है कि असानी से केला एक रन के लिए और ये थेरन दर्शकों में किसी को लिड़ा पड़ेगा ये कैच चतुराई के साथ जान बूच के ग्राउन के सबसे छोटे हिस्से में खेला किसी दूसरे हिस्से में यकिन छे रण नहीं मिलते ही शौट के लिए लेकिन अमपायर ने दिया नौट आउट और वो अमपायर के डिसिजन से सहमत है क्या शौक लगाया है फिल्डर्स बले दर्शक दोनों बल्ले बाद एक दूसरे को मबारक देते हुए अपनी जीत की खुशी मनाते हुए क्या शौक लेकिन अपनी जीत की खुशी मनाते हुए